पीए मोधी के दौरे पर जमू कश्मी में सुरक्षा सक्त कर दी गई है श्वेनगर में बक्षी स्टरिये में तीन स्टरिये सुरक्षा का गेरा है स्टेडियम के पास की उँची इमारतों पर सुरक्षा बलकी 13 है साथ ही स्रे नगर के कई स्थानों पर अस्थाई जांच चौकियां पनाई गई है तो बक्षी स्टेडियम में तीन स्टरिये जो तीन लेयर्ज है उनको तयार किया गया है सुरक्षा की क्योंकि प्रधान मंत्री की ये बहुत बड़ी रैली और पहली बारी रैली ओने जा रहे इतीन सतर रखने के बाद तो निश्चित तोर पर सुरक्षा होना बहुत जरूरी है क्योंकि दिस तरीके से हमने घाटी में कई चीजे होती हुई देखी लेकिन लोगों में उतना ही उत्सहा भी है वो सुन्ने आ रहे हैं अपने प्रधान मंत्री को कि आखिर आज घाटी से प्रधान मंत्री क्या संदेश लेते हैं रिफट हमारे साथ हमारी सायोगी लगातार बने हुई रिफट हमने हमारी सायोगी रुबिका भी वहीं पर मौझूद है वो चेहरे पर खुशी दिखाई दे रही है लोगों में उत्सा दिख रहा है कि पीएम आए तो सुने हम जरा हूं को कि अधिके बिल्कुल आजिस तरीके से मैंने कहा कि लोग लगातार आ रहे हैं दूर-दूर इलाकों से चाहे कुफ़ारा हो अनंतनाग हो बारा मुला हो या बाकी जो एरिया से वहां से लोग आ रहे हैं मैं कैमरा पुस्टन से को हम वो दिखाए आप दिखे कि लगातार जि यह मैं दिखानी की कोशिश करूंगा रिफत नौजवान आ रहे हैं आपके पीछे बात भी करिएगा उनसे पूछेगा भी कितीन सत्तर हटा तो क्या बदला हुए ज़रा वो अच्छे से बता पाएंगे मैं कोशिश करूंगा कुछ लोगों से बात करने की आप देख सकते हैं यहां से आपको एक किलारिटी आएगी कि कितने सारे लोग जो है वो इसके रैली में जो है वो शिरकत कर रहे हैं और यहां पे स्रक्षा के सक्त इंतिजामात है और आप यहां पे देख सकते हैं कि कितन अब 2,000,000 लोग आएंगे अब देखें के कुछ लोगों से हम बात करने की कोशिश करेंगे आप हमें बताइए काप कहा हैं इतलों कि स्पीश सुनने के लिए हैं तो कैसा उत्सा है का यसा लग रहा है लग तो ठीक रहा है चाहँ तो क्या क्या उमीद है मोधी जी से मैं तो इनकी भी काफी उमीद हैं कोई रोजगार समझता है कि उसमें इजाफा होना चाहिए को राश्ट भूरत की नहीं है कि हम तो यहां पर आप यह देखें यह यह अभी यहां पर उत्सा आपते हैं हाँ हम इसकत मुझी साब से मिलने वाले हैं अनकरीब हम उससे मिलेंगे उमेद लगाने का काम किया गया था नौजवाने को लेकिन आज लोग अपने पी-म को सुनने जा रहे हैं और पी-म से उमीद भी लगाये हुए हैं झाल